जिन पर आरोप लगे हैं, मैं आगे कह देता हूं, इनकी कोई भी फिल्म bihar यूपी में रिलीज हो तो वो थिएटर हॉल जला देगी पब्लिक। लेकिन जहां बॉलीवुड आ जाता है मुंबई पुलिस पीछे हट जाती है, उस पर भरोसा नहीं किया जा सकता। मैं आग्रह करता हूं ठाकरे जी से कि आखिर बॉलीवुड जो जगह है वो सिर्फ मुंबई की तो है नहीं। ये फिल्म इंडस्ट्री में कुछ लोग कब्जा किए बैठे, उनको ना, नागवार गुजरता है।
नमस्कार, मैं रोहित कुमार, आप News4nation देख रहे हैं। bihar के साथ साथ देश के हर उस शख्स के मन में एक सवाल है, सवाल है कि क्या सुशांत सिंह राजपूत ने सुसाइड किया, और किया तो फिर वो वजहें क्या हैं जिसकी वजह से सुशांत सिंह राजपूत को सुसाइड करना पड़ा। तमाम तरह के हैशटैग जो है लगातार Twitter से लेकर के सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहे हैं, लेकिन मेन स्ट्रीम मीडिया से एक सवाल गायब है। सवाल ये कि क्या सुशांत सिंह राजपूत के मामले की CBI जांच नहीं होनी चाहिए? क्या उनको मानने वाले जो करोड़ों उनके फ़ैन हैं उन तक ये जानकारी नहीं पहुंचनी चाहिए कि उन्होंने सुसाइड क्यों किया, उसकी वजह उनके सामने हो? इन तमाम चीज़ों पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ में बीजेपी के वरिष्ठ नेता रामेश्वर चौरसिया जी हैं। आ, सर, क्योंकि आप bihar की राजनीति में भी बहुत सक्रिय रहे हैं, आप दिल्ली में भी रहे हैं, मुंबई आपने देखा है, मतलब पूरी दुनिया को एक तरीके से कहें, क्या आपको लगता है सच में कि सुशांत सिंह राजपूत ने सुसाइड किया है?
देखिए, सुशांत सिंह राजपूत की हत्या के बाद जो नैरेटिव सेट किया गया, बिना कोई जांच हुए ये नैरेटिव सेट हो गया, आप पूरी मीडिया में चलने लगा कि सुशांत सिंह राजपूत ने आत्महत्या कर ली। और मुंबई पुलिस खास करके जाते के साथ कहती है कि ये तो आत्महत्या का मामला लगता है। उसके पहले कुछ लोग, प्रोड्यूसर लोग बोलते हैं कि ये कुछ दिनों बाद ही नहीं रहेगा। लेकिन मुझे आश्चर्य इस बात का हुआ कि bihar का कोई भी हीरो पहले इसको आवाज़ नहीं उठाया। फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े हुए bihar के लोग नहीं उठाए। आवाज़ किसने उठाया? जो भुक्तभोगी है, कंगना रानावत जैसे लोग आवाज़ इस पर उठाते हैं, फिर बाकी लोग आगे आते हैं। और मैं पूरी तरह से कंफर्म हूं, आपको बताऊं, कन्विंस हूं उन लोगों से कि सुशांत सिंह राजपूत की हत्या हुई है और साजिशन हत्या की गई है, इसीलिए इसकी CBI जांच के लिए हम लोग पुरजोर मांग कर रहे हैं और इस मांग को हम लोग आगे तक ले जाएंगे। क्यों कि जो भी मैं, मैं तो दो तीन चीज आपको बता रहा हूं। मैं आग्रह करता हूं ठाकरे जी से कि आखिर बॉलीवुड जो जगह है वो सिर्फ मुंबई की तो है नहीं, मुंबई के लोगों की जगह तो है नहीं। बॉलीवुड पर लोगों का भरोसा टूट रहा है। मैं मांग करता हूं कि आपकी सरकार है, आप इसकी जांच सच्चाई से करने के लिए CBI को रेफर कर दें और CBI जांच जब करेगी तो दूध का दूध पानी का पानी होगा। नहीं तो आज इतने सवाल उठ रहे हैं, फिल्म इंडस्ट्री के लोग सवाल उठा रहे हैं। दूसरा सवाल, आखिर bihar से जुड़े हुए प्रमुख लोग क्यों इस आवाज को पुरजोर तरीके से नहीं उठा रहे? बाद में क्यों इनकी नींद खुलती है? मैं आज भी आग्रह करता हूं कि इस नेवर टू लेट, यहाँ के जो भी फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े लोग हैं, सांसद भी हैं, मंत्री भी हैं, मंत्री रह भी चुके हैं, इन लोगों को उद्धव ठाकरे से मिलना चाहिए, डेलीगेशन लेकर के, और मांग करनी चाहिए कि सुशांत सिंह राजपूत की हत्या हुई है, इसकी CBI जांच कराइए, क्योंकि मुंबई पुलिस पर भरोसा नहीं किया जा सकता है। बॉलीवुड का जब मामला आता है तो मुंबई पुलिस आज तक एक भी केस को नहीं सुलझाई है, इतने वहां सुसाइड होते हैं। यहाँ तो लोग गाड़ियां चला के तीन तीन लोगों की हत्या कर देते हैं, आज तक कुछ हुआ? इसलिए मुंबई फिल्म पर, मुंबई की जो पुलिस है काबिल पुलिस है, लेकिन जहां बॉलीवुड आ जाता है मुंबई पुलिस पीछे हट जाती है, उस पर भरोसा नहीं किया जा सकता। bihar के लोग सुशांत सिंह राजपूत अपने बल पे चौंतीस साल का लड़का सुपर हीरो बनने की कैटेगरी में था। ये फिल्म स्टार ही नहीं था, इंटेलिजेंट था दिमाग का भी, और अपनी प्रतिभा के बल पर वहां पहुंचा था। और आज देखिए छिछोरे और एम एस धोनी की फिल्म जो थी वो फिल्म 200 के क्लब में चली जाती है, 200 करोड़ के क्लब में। ये फिल्म इंडस्ट्री में कुछ लोग कब्जा किए बैठे, उनको ना, नागवार गुजरता है। वो फिल्म इंडस्ट्री और वो फिल्म इंडस्ट्री नहीं रही, इसलिए उनकी आंखों के का किरकिरी बन गया था। और इसलिए मैं मांग करता हूं कि CBI जांच होनी चाहिए कि चारों तरफ से जिस तरह की खबरें आ रही है, इस लगता है कि बिल्कुल हत्या की गई है, साजिशन हत्या की गई है। इसमें कौन माफिया है, कौन भाई भतीजे का खेल है, बाहर की शक्तियों का खेल है, आखिर क्या कारण है इस फिल्म इंडस्ट्री में? देखिए एक समय था देवानंद थे, राज कपूर थे, अमिताभ बच्चन, शत्रुघ्न सिन्हा, धर्मेंद्र, जितेंद्र, ऐसे ऐसे लोग एक साथ बाहर से आके फिल्म इंडस्ट्री में छाए हुए थे, एक से एक हीरोइन थी। आखिर क्या कारण है कि पिछले 10-12 साल से कोई हीरो ही नहीं आगे आ रहे? ये चार पांच बूढ़े हीरो हैं, उनके भाई भतीजे आते हैं, फ्लॉप कर जाते हैं, कहाँ कोई सुपरस्टार नहीं बन पा रहा। सुशांत सिंह राजपूत अपने उम्र में एक ऐसा कदावर हीरो निकला था कि आने वाले चार पांच साल का वो सुपरस्टार था। इसीलिए bihar से जाने वाला वो दूसरा लड़का सुपरस्टार के लाइन में था, पहले शत्रुघ्न सिन्हा, बाद में सुशांत सिंह राजपूत। इसलिए मैं शत्रुघ्न सिन्हा जी से भी मांग करता हूं कि आप फिल्म इंडस्ट्री में जितने bihar यूपी के लोग जुड़े हैं उनको जुटाएं। आप मंत्री रह चुके हैं, आप कदावर नेता भी हैं, आप सुपरस्टार भी हैं, आप जाएं और राज ठाकरे से आग्रह करें कि इसकी CBI जांच कराएं। अगर आप लोग नहीं करते हैं तो सवाल तो आप लोगों से भी पूछा जाएगा, क्योंकि जो तटस्थ है उसका भी लिखा जाएगा इतिहास। इसीलिए ये सवाल इन्हीं लोगों से पूछा जाएगा, आप लोगों ने क्यों नहीं मांग की? पहले तो बड़े उछल उछल के मांग करते थे कि यहाँ फिल्म इंडस्ट्री खोला जाए, वहाँ फिल्म इंडस्ट्री खोला जाए, और आज एक चमकता हुआ सितारा चला गया, आप लोगों की आवाज़ बंद है। दूसरी, मैं तो bihar सरकार से भी मांग करता हूं कि इनके अपने काउंटर पार्ट उद्धव ठाकरे जी को लिखें और CBI जांच की मांग करें।
रामेश्वर चौरसिया से मेरे दो सवाल हैं। एक सवाल ये, आप कह रहे हैं कि शत्रुघ्न सिन्हा को डेलीगेट बनाना चाहिए तमाम बिहारी और यूपी के, bihar यूपी के जो कलाकार हैं उनको लेकर के उद्धव ठाकरे से मिलना चाहिए, और दूसरा आप ये कह रहे हैं कि नीतीश कुमार को भी पहल करनी चाहिए, वो उनको पत्र लिखना चाहिए, बात करनी चाहिए कि इस पूरे मामले की जांच हो। लेकिन पहला सवाल जो आप कह रहे हैं उसमें शत्रुघ्न सिन्हा और जो जो भी bihar से जुड़े लोग हैं वो चुप क्यों हैं? क्या वो खुद भी डरते हैं?
देखिए, शत्रुघ्न सिन्हा जी हैं, मनोज वाजपेयी हैं, मनोज तिवारी हैं, शेखर सुमन हैं, और भी छोटे-छोटे बहुत हैं। अगर ये नहीं करते हैं तो क्या होगा, फिल्म इंडस्ट्री में जो बाहर के लोग गए हैं ना, वो बच्चों के मन में डर समा गया है। और इसीलिए मैं कह रहा हूँ, जो तटस्थ है उनका भी लिखा जाएगा इतिहास, लोग इनको माफ़ नहीं करेंगे। और मैं सच आपको बता रहा हूँ कि अब शत्रुघ्न सिन्हा और मनोज तिवारी बाकी लोग अगर इसकी मांग नहीं करते हैं, सही ढंग से नहीं उठाते हैं, तो bihar की जनता में घूम नहीं पाएंगे। जनता में काफ़ी रोष है। ये मामला सरकार का नहीं है, मैं मानता हूं, लेकिन जो लोग जुड़े हुए हैं वो तो वहां की सरकार से मांग कर सकते हैं। हम मांग कर रहे हैं तो ये मेरा मांग एडिशनल है, क्योंकि एक बिहारी होने के नाते मैं मांग कर रहा हूं, एक जायज कॉज के लिए हम लोग मांग कर रहे हैं, उसीलिए सरकार भी मांग कर सकती है, इसमें कोई आपत्ति नहीं है अगर bihar सरकार मांग करे तो। लेकिन उन लोगों को आगे आकर के डेलीगेशन ले जाकर के मांग करनी चाहिए, और नहीं है तो धरना देना चाहिए जाकर के मुख्यमंत्री के आगे। आखिर मांग कर क्या रहे हैं हम? CBI जांच की मांग कर रहे हैं। बॉलीवुड सबका है, बॉलीवुड सिर्फ राज ठाकरे जी, उद्धव, उद्धव ठाकरे जी और मुंबई वालों की नहीं है। बॉलीवुड में पूरे देश का है। और बॉलीवुड का, बॉलीवुड का रुतबा भी घट रहा है। बॉलीवुड की, की, बॉलीवुड के साख दांव पर लगी हुई है। मैंने आपको उदाहरण दिया, आखिर क्यों नहीं सुपरस्टार निकल रहे हैं, क्यों कुछ लोगों का कब्जा है जिन पर आरोप लग रहे हैं, हम्म? क्यों उस लड़के को तंग किया जाता था, क्यों उसको बाइकआउट किया जाता था। आखिर क्या कारण है कि छिछोरे के बाद, एम एस धोनी के बाद लगातार ग्यारह फिल्में साइन कराई जाती है और सभी फिल्में एक दो सप्ताह में वापस ले ली जाती है। ये कोई बताने की चीज है, ये समझने की चीज है, तो इसकी जांच नहीं होनी चाहिए।
मतलब आप भी कह रहे हैं कि नेपोटिज्म है इंडस्ट्री में पूरा।
नेपोटिज्म, नेपोटिज्म है तभी तो बॉलीवुड ऊपर नहीं जा रहा है। देखिए, किसी भी इंडस्ट्री से भाई भतीजा के चक्कर में मेधा को आप हटा देंगे, मेरिट को क्रश करेंगे, तो उसका अंजाम ऐसा ही होता है, बहुत बुरा होता है, उसका ग्रोथ नहीं होता है। मैं तो कहता हूं बॉलीवुड का ग्रोथ ही रुक गया है। ये तीन चार पांच लोग दिख रहे हैं, पता नहीं बीस सालों से हम लोग यही देख रहे हैं। कोई लगता है कि इस देश में प्रतिभा ही नहीं है।
लेकिन रामेश्वर चौरसिया जी, क्योंकि आप कह रहे हैं कि कोई प्रतिभा नहीं दिखती है, बीस पच्चीस तीस सालों से ऐसा ही दिख रहा है वो बॉलीवुड के अंदर में, लेकिन क्योंकि आप एक नेता हैं, आप एक बड़ी पार्टी के नेता हैं, लेकिन आप मानते हैं कि क्या यही स्थिति पॉलिटिकल पार्टियों के अंदर में bihar,
देखिए, हर जगह होता है। देखिए, भाई भतीजा बात होता है, मैं मानता हूं, लेकिन इस हद तक नहीं होना चाहिए कि मेरिट को क्रश कर दे। क्यों, डॉक्टर में भी डॉक्टर चाहता है मेरा बेटा डॉक्टर बने, इसमें कोई हर्ज नहीं। वकील चाहता है वकील बने, नेता भी चाहता है नेता बने। और नेतागिरी में तो और आसान है, आप देख लीजिए ना, जो कॉरपोरेशन का चुनाव नहीं लड़ा हो, विधानसभा चुनाव दो दो चार चार बार हार जाता हो, वो केंद्र में भी मंत्री बन जाता है बिना चुनाव लड़े, प्रदेश में मंत्री बन जाता है, क्योंकि उसके आका बैठे हैं, उसके फादर बैठे हैं, उसके दादा बैठे हैं, कोई ना कोई है, हाँ, उसके गॉड फादर हैं, ये तो होता ही है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि सारी प्रतिभा को क्रश कर देंगे। सारी प्रतिभा को अगर क्रश कर देंगे तो राजनीति भी बौनी नजर आएगी।
लेकिन
इसलिए मैं कहता हूं कि राजनीति हो या कोई भी प्रोफेशन हो, मेरिट को क्रश नहीं होगा। हाँ, थोड़े बहुत लिवरेज तो मिलता है, जिसके पिताजी हैं उसको लिवरेज मिलेगा, लेकिन ऐसा नहीं कि नालायक बेटा है तब भी वो वहां पहुंच जाए तो सवाल तो उठेंगे।
लेकिन हम bihar की बात करें रामेश्वर चौरसिया जी, चुनाव होने हैं कुछ महीनों में और bihar की बात करें तो क्या bihar में भी नेपोटिज्म जैसी जो स्थिति है पॉलिटिक्स में आपको नजर आती है? लगता है कि नहीं कुछ लोगों ने पार्टी पे कब्जा करके रखा है कई पार्टी?
नहीं तो हर जगह है ये तो। bihar क्या, आप पूरे देखिए ना, आज से थोड़ी ही आज़ादी के बाद से है। पार्टियां तो व्यक्तियों के नाम पर चल रही है, दो तीन पार्टियों को छोड़ दीजिए, लेकिन अब किसी को अछूता हम कैसे मानेंगे? हम एक दूसरे पर अब तो सवाल उठाने लायक नहीं रहे, क्योंकि हर पार्टी, बाप गया तो बेटा को गति सौंप के चला जाता। कुछ पार्टियां तो बाप बेटे की पार्टी ही बनकर के रह गई है, और कुछ पार्टियों में है कि अगर ये है इनके, अ, ताकतवर हैं, अगर मंत्री हैं तो बेटा भी मंत्री बन जाएगा, हाँ चुनाव नहीं भी लड़ा तो बैकडोर से जाकर के मंत्री बन जाए, तो होता है। लेकिन इसकी भी एक लिमिटेशन होनी चाहिए, इसमें ऐसा नहीं कि प्रतिभाओं को क्रश कर दो, ये स्थिति नहीं हो जाए, सुशांत सिंह वाली स्थिति नहीं ला देनी चाहिए। सुशांत सिंह को सोचिए कितना टॉर्चर किया होगा, मेंटली इतना बैलेंस लड़का, जो इंजीनियर था, पढ़ने में इतना इंटेलिजेंट था, जो कहाँ सोचता था, वो कभी सुसाइड कर सकता है? ये विश्वास करने लायक है? कोई विश्वास कर ही नहीं सकता कि वो व्यक्ति सुसाइड करेगा। आखिर क्या कारण है कि पचपन सिम बदले इतने दिनों में? कौन लोग धमकाते थे? क्या मुंबई पुलिस को नहीं मालूम है? इसीलिए मुंबई पुलिस पर भरोसा नहीं किया जा सकता। मैं फिर बोलता हूं कि मुंबई पुलिस बॉलीवुड का जब सवाल आता है तो भरोसे लायक नहीं है। इसीलिए उद्धव ठाकरे जी से मैं पुनः मांग करता हूं, इन लोगों से भी मांग करता हूं कि जाकर मिले और इसकी CBI जांच के लिए रिकमेंड करें।
आप खुद भी बात करेंगे इन लोगों से कि डेलीगेशन बनाए?
देखिए, खुद बात करेंगे, हम तो कर ही रहे हैं, और इनकी फैमिली बड़े सदमे में है। इनके जो, अ, नेफ्यू हैं, मतलब जो चचेरे भाई हैं उसके, वो खुद ही में एमएलए हमारे साथ है, आज भी एमएलए हैं, हम नहीं हैं लेकिन हैं।
जी
अगर नहीं वो करते हैं, उद्धव ठाकरे नहीं लिखते हैं, तो इसका दूसरा उपाय है, इसके लिए सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जाना पड़ेगा, क्योंकि CBI की क्राइटेरिया में तभी होता है CBI जांच जब या तो स्टेट गवर्नमेंट रिकमेंड करे किसी केस को, क्योंकि कोई भी केस हो तो स्टेट गवर्नमेंट के अंदर ही घटता है ना, वो रिकमेंड करे, या सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट डायरेक्शन दे।
बिल्कुल,
इसका एक यही दो उपाय है। तो सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट जाएंगे, आगे करेंगे, ये भी काम करेंगे, लड़ाई लड़ेंगे।
लड़ाई लड़ेंगे bihar.
bihar का लड़का था, सिर्फ bihar का लड़का था इसलिए नहीं क्योंकि फिल्म इंडस्ट्री आज बॉलीवुड शक के घेरे में है, इसको उससे निकालने के लिए CBI जांच जरूरी है।
क्या आपको नहीं लगता है कि जो बड़े स्टार्स हैं, लाइक जिन लोगों पे एलिगेशंस लग रहे हैं, कुछ नाम ऐसे ले हम लोग ले रहे हैं जो सोशल साइट्स पे चल रहे हैं, सलमान खान, करण जौहर, इस तरह के जो बड़े नाम हैं, आपको नहीं लगता है कि इस तरह के जो लोग हैं उनको ही पहल करनी चाहिए कि
बिल्कुल बिल्कुल। अब देखिए, इनकी चुप्पी भी कुछ कह रही है।
ये चुप बैठे हैं। आखिर दूध का दूध पानी का पानी हो, इन पर आरोप लग रहा है तो इनको तो आगे बढ़ के कहना चाहिए था ठीक है CBI जांच करा लो। आखिर ये चुप क्यों बैठे हैं? ये कौन से नैरेटिव सेट कर रहे हैं डेली, कौन से Twitter कर रहे हैं, कोई कैसे इनके फॉलोअर्स हैं? और मैं आपको बता रहा हूं, अगर इनकी चुप्पी भी लोगों को समझ में आ रही है और कोई भी फिल्म अगर इनकी जिन पर आरोप लगे हैं, मैं आगे कह देता हूं, इनकी कोई भी फिल्म bihar यूपी में रिलीज हो तो वो थिएटर हॉल जला देगी पब्लिक। पब्लिक में इतना आक्रोश है। ये तो लॉकडाउन से आपको पता नहीं चल रहा है, नहीं तो लोग सड़कों पर होते। लॉकडाउन के चलते ये बचे हुए हैं। कोई भी फिल्म रिलीज हो, कोई यहां का जो भी है सिनेमाघर, वो फिल्म नहीं रिलीज कर पाएगा। पब्लिक का इतना आक्रोश है, पब्लिक मानेगी ही नहीं।
आपको लगता है कि जिस तरीके की लड़ाई लड़ी जा रही है सोशल साइट्स पर या जिस तरीके से आप लोग अपनी आवाज़ रख रहे हैं?
देखिए, आप जो बता रहे हैं सोशल साइट, एक सोशल प्लेटफॉर्म भी एक मीडिया है, यही मीडिया बच गया है। क्यों? आप देखें, एक दिन नैरेटिव सेट हुआ, सेट हो गया राष्ट्रीय चैनल पर। वो राष्ट्रीय चैनल क्यों नहीं मांग कर रहे हैं CBI की जांच की मांग? कैसे राष्ट्रीय चैनल वालों ने ये न्यूज चला दिया खबर बिना जांच हुए? मुंबई पुलिस पर कैसे भरोसा कर लिया? जो कोई बोला कैसे भरोसा कर लिया? आखिर आज वो कहाँ है, क्यों नहीं मांग कर रहे हैं? तो शक के दायरे में सब आते हैं साहब। इसलिए मैं कहता हूं कि कहीं ना कहीं ये बहुत हाई लेवल पर मैनेज हो रहा है। इसको जब तक ये जांच नहीं होता है तब तक ये मामला नहीं रुकेगा, क्योंकि ये ऐसा मामला है कि छोटी-मोटी घटनाएं होते रहती है, लेकिन जिस तरह से ये लड़का था, जिस तरह आगे बढ़ा था अपने दम पर, इसलिए लोगों को दुख है। और अब तो देखिए बड़े-बड़े लोग आकर के बोलने लगे कि हमारे साथ भी ऐसा हुआ था, हम नहीं बोलते थे। हमने तो देखा प्रियंका चोपड़ा का भी स्टेटमेंट देखा, वो भी, हम भी ट्रॉमा से गुजर चुके हैं, सब गुजर चुके हैं। तो आखिर आने वाले दिनों में इस देश का विश्वास बॉलीवुड पर बढ़े, इसलिए भी ये जरूरी है।
बहुत बहुत धन्यवाद रामेश्वर चौरसिया जी, बीजेपी के वरिष्ठ नेता हैं और bihar से लेकर के दिल्ली और मुंबई तक की राजनीति को देखते रहे हैं और जिस तरीके से सुशांत सिंह राजपूत ने सुसाइड किया उसके बाद कुछ सवाल खड़े हो गए हैं। सवाल ये कि आखिर क्यों इस नैरेटिव को सेट करने की कोशिश की गई कि सुशांत सिंह ने सुसाइड किया है, वो एक मर्डर नहीं है। इनका सीधा कहना है कि एक हत्या है और हत्या के पीछे जो लोग शामिल हैं वो सामने सच आए। लिहाजा ज़रूरी है कि मुंबई पुलिस से जांच छीन करके CBI जैसी किसी जांच एजेंसी के पास से जांच जानी चाहिए और इसके लिए उन्होंने अपील की है तमाम bihar यूपी के कलाकारों से कि वो एक डेलीगेशन बनाएं और सीधे उद्धव ठाकरे के साथ जाके मुलाकात करें ताकि इस पूरे मामले का जो सच है वो देश के सामने आज आ पाए। ये भी साफ कर दिया इन्होंने कि अगर सच सामने नहीं आया तो जो गुस्सा है देश के हर शख्स के अंदर में सुशांत सिंह राजपूत के सुसाइड मामले के बाद जिस तरीके से परतें खुल रही हैं और जिस तरीके से संदेह गहरा रहा है, आने वाले वक्त में इसका नुकसान सिर्फ और सिर्फ बॉलीवुड को होगा। फिलहाल इतना ही, देखते रहिए News4nation। नमस्कार।